यूट्यूब चैनल दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि बेंगलुरु से अगर जयपुर जाने के प्लान बनाए तो फ्लाइट के टिकट के प्राइस क्या होने वाले हैं और बेंगलुरु से जयपुर तक के फ़्लाइट के टिकट कैसे बुक कर सकते हैं, कितना दूरी है और समय कितना लग सकता है और एयरपोर्ट कोड्स क्या हैं। तो इन सभी के बारे में हम बात करने वाले हैं और आपको दिखाने वाले हैं और टिकट भी बुक करके दिखाएँगे। तो चलते हैं बाई वन बाई वन बताते हैं। तो पहले हम बात कर लेते हैं कि bangalore to jaipur जो एयरपोर्ट है उनके कोड क्या है। तो एयरपोर्ट कोड्स के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों बेंगलोर का है बी एल आर और जयपुर का है जे ए आई। और अब बात करते हैं कि डिस्टेंस कितना है, तो दोस्तों डिस्टेंस है 1526 किलोमीटर के आसपास का डिस्टेंस है बेंगलोर से जयपुर तक का। और फ्लाइट के जो टाइमिंग लगने वाली है, यानी कि इस 1526 किलोमीटर को कवर करने में जो फ्लाइट को समय लगने वाला है वो है करीब दो घंटे तीस मिनट। और अब बात करते हैं कि फ़्लाइट के टिकट के प्राइस क्या है। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले यहाँ का वीडियो को लाइक कर दो, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा देना। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं सीधे वेबसाइट्स पे गोआईबीबो डॉट कॉम पे और यहाँ पर फ्लाइट पे क्लिक करना है और यहाँ पर हाँ वन वे पे क्लिक करना और बेंगलोर, यहाँ फ्रॉम में बेंगलोर डालेंगे, उसके बाद टू में जयपुर, हाँ, जयपुर जे ए आई, उसके बाद डिपार्चर डेट आपको चूज़ कर लेना है किस डेट में आपको जाना है। मैं मान लेता हूँ 25 तारीख को चूज़ करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर ट्रैवलर और क्लास में एडल्ट एक डालेंगे और इकोनॉमिक क्लास, इसके बाद सीधे डन करके सर्च कर देंगे। जैसे ही सर्च करेंगे आपको बहुत सारे फ़्लाइट्स दिखेंगे, उनके अलग-अलग रेट्स दिखेंगे, अलग-अलग समय पे दिखेंगे। आपको जो मन पसंद करे वो अपना समय के अनुसार बुक कर सकते हैं। यहाँ पर पहला फ़्लाइट देख सकते हैं एयर एशिया का है, बाईस बज के चालीस मिनट पे है। ये वाया दिल्ली होकर जाएगी। दिल्ली में सात घंटा और तीन घंटे तीस मिनट का हॉल्ट है और टोटल आपको ट्रेवल टाइम सात घंटा पच्चीस मिनट लगेगा और छः बज के पाँच मिनट पर आपको पहुँचा देगी सुबह जयपुर। फ़्लाइट के फेयर चार्ज है पाँच हज़ार सात सौ बहत्तर रुपये। दूसरा का है, दूसरा जो फ़्लाइट से वो है एयर एशिया का ही है, अट्ठारह बज के पैंतालीस मिनट पे। ये भी दिल्ली से होकर जाएगी, ग्यारह घंटा बीस मिनट समय लगेगा उसको टोटल कवर पूरा करने में और छः बज के पाँच मिनट पे ये भी पहुंचा देगी दिल्ली, पाँच हज़ार सात सौ बहत्तर रुपये फ़्लाइट के फेयर चार्ज है। तीसरा देख सकते हैं एयर एशिया का है, सेम उन्नीस बज के बीस मिनट पे है और ये मुंबई से होकर जाएगी, वाया मुंबई है, नौ घंटा चालीस मिनट मुंबई में हॉल्ट है और तेरह घंटा पूरा ट्रेवल टाइम लगने वाला है और आठ बज के बीस मिनट पे आपको जयपुर पहुंचा देगी। छः हज़ार चार सौ पैंतालीस रुपया फ़्लाइट के टिकट के चार्ज है। तो इसी तरह से बहुत सारे फ़्लाइट्स हैं, अलग-अलग समय पे हैं और अलग-अलग इनका रेट भी है, तो आपको जो भी चूज़ करना है उसको चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं मैं ये बुक करने वाला हूँ, तो मान लीजिए हम इस पर सीधे व्यू फेयर पे क्लिक करेंगे और बुक नाउ पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पर देख सकते हैं दिल्ली से होकर जाएगी तो आपको दो बोर्डिंग, बोर्डिंग पास दिखता है। यहाँ पर देख सकते हैं सब डिटेल दिया रहता है, कब आपकी फ़्लाइट है, कितने बजे कहाँ जा रही है, कितना समय लगेगा, कब पहुँचेगी, तो सब यहाँ पर दिख जाता है। बाकी बगल में आपको प्राइस दिख जाता है, कितना आपको पे करना है। नीचे आएंगे तो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, इसको आप रीड करें और नीचे आएंगे तो अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन देंगे, जिसमें title, first name, last name, email ID, mobile number सब देने के बाद प्रोसीड करेंगे। जो भी प्रोसीड करेंगे, जो भी यहाँ पर अमाउंट शो करेगा उसको आप पे करके अपना टिकट बुक कर देंगे। आपके मोबाइल पे आपके ईमेल आईडी पे टिकट भेज दिया जाता है। तो इस तरह से तो टिकट बुक कर लेते हैं। और अब हम बात करते हैं कि फ़्लाइट की सबसे सस्ती टिकट कैसे बुक करें। तो दोस्तों सबसे सस्ती टिकट बुक करने के लिए एक ही ट्रिक है, ये जान लीजिए। आपको कभी फ़्लाइट टिकट बुक करना है तो आप कम से कम दस से पंद्रह दिन पहले की बुकिंग करें। और दूसरी चीज़ की ये जो मैं प्राइस दिखा रहा हूँ ये कोई फिक्स नहीं है, ये हमेशा ऊपर नीचे रहता है, तो ये मान के ना चलें कि ये प्राइस फिक्स है। बाकी बस मैंने आपको पूरा चीज़ बता दिया। बाकी वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।